Uttar Pradesh में बारिश के बाद किस तरीके के हालात है हम आपको दिखाने की कोशिश करेंगे। ये जानकीपुरम का जो एरिया है उसमें आप देख सकते हैं कि जो वाटर लॉगिंग है यानी कि पानी का भराव है वो किस तरीके से हुआ है कि लोग यहाँ पर आ पाने में भी काफ़ी मुश्किलात हो रही है। लोग इंतजार कर रहे हैं कि कैसे इस पानी से निकला जाए। और ये सिर्फ एक ही रोड की बात नहीं है, अगर आप देखेंगे तो पूरी तरीके से इस रोड को पानी की वजह से ब्लॉक हो गया है और ऐसे में लोगों को जाने में काफ़ी मुश्किल हो रही है। और ये सिर्फ एक रोड नहीं है, अगर मैं आपको इसी चौराहे की दूसरी रोड दिखाऊं तो आप देखिए कि इधर भी यानी कि ये पूरा रोड जो है वो ब्लॉक किया हुआ है पानी की वजह से, जिससे लोगों को काफ़ी मुश्किल हो रही है। और ऐसे हालात में दूर दूर तक पानी ही पानी नजर आ रहा है। और ये देर रात की जो बारिश है उसकी वजह से ये हुआ है कि यहाँ पर लोगों का जो जनजीवन है वो अस्त व्यस्त हो गया है और ऐसे में लोग इस पानी से निकलने से मजबूर हो गए हैं। साफ तौर से गाड़ियों को आप देख सकते हैं जाते हुए कि किस तरीके से यहाँ पर पानी में लोग निकल रहे हैं और ये पानी सिर्फ चारों तरफ रोड के भरा हुआ है। तो साफ तौर से कहीं ना कहीं पूरे लखनऊ में इस समय जल भराव की स्थिति है और डी एम और एस डी एम और कमिश्नर खुद इसके मुआयने के लिए उतरे हुए हैं। Uttar Pradesh में पानी भरने से क्या हालात हैं पूरे प्रदेश सहित लखनऊ में देखिए आप किस तरीके से पानी भरा हुआ है। लोग इसी पानी से जाने से मजबूर है कि देर रात ये बारिश हुई है और उसके बाद हालात ये हैं कि अब लोगों को आज अपनी ड्यूटी पे जाना हो या कहीं किसी काम पर जाना हो वो भी नहीं जा पा रहे हैं और इसी वजह से काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। हमारे साथ एक महिला मौजूद है, उनसे पूछते हैं। ये बताइए क्या नाम है आपका,
मेरा नाम रेखा है।
आप कहाँ जा रही थी, क्या पानी क्या क्या स्थिति है?
मैं सी डी आर आई जा रही थी।
अच्छा, ड्यूटी करने, तो क्या स्थिति है?
हाँ, पानी बहुत भरा है इसलिए जा नहीं पा रही, ऑटो भी नहीं जा रहे इसके अंदर से।
ऑटो भी मना कर रहे हैं।
हाँ, ऑटो भी मना कर रहे हैं।
तो ये ये स्थिति ऐसी रहती है बारिश में जाती है?
ये बारिश में ही रहती है, जब जब बारिश होती है, ज़्यादा बारिश होती है तो बहुत ज़्यादा स्थिति हो जाती है, क्योंकि यहाँ पानी का बहाव नहीं है कहीं।
अच्छा, नहीं है ना।
हाँ,
आप ड्यूटी कैसे जाएंगी?
अब अगर मैडम मेरी आएंगी तो ले जाएंगी, वरना वापस चले जाएंगे।
वापस चले जाएंगे।
हाँ।
ठीक है। और भी लोग हैं भाई साहब यहाँ पे खड़े हैं। क्या नाम है आपका, क्या क्या स्थिति है, कहाँ जाना है आपको?
ऋषभ श्रीवास्तव नाम है। मैं मैं भी ड्यूटी जा रहा हूँ। यहाँ जानकीपुरम में भवानी चौराहे के पास में हॉस्पिटल है, उसी में मैं ड्यूटी करता हूँ। पानी इतना ज़्यादा भरा हुआ है, कोई ऑटो टेम्पो कुछ नहीं जा रहा है और पैरों तक, यहाँ घुटनों तक पानी भरा हुआ है, जिसकी वजह से ड्यूटी जाने बड़ी दिक्कत हो रही है। तो मुझे तो लग रहा है मुझे वापस ही जाना पड़ेगा, क्योंकि मैं ड्यूटी तो पहुँच नहीं पाऊँगा।
काफी बारिश हो गई है।
बहुत ज़्यादा बारिश हुई है रात में, बहुत तेज़ बादल भी फटने की बहुत तेज़ आवाज़ आई थी और रात भर बारिश हुई है।
उसके कारण पूरा पानी भरा हुआ है, बहुत दिक्कत हो रही है यहाँ पे।
तो ये हालात है कि यहाँ पर लोग जो है ड्यूटी नहीं जा पा रहे हैं और वजह साफ है कि क्योंकि यहाँ पर जो पानी का भराव है वो इस स्थिति में है कि लोग यहाँ से निकल नहीं पा रहे हैं और यही वजह है कि या तो वो ड्यूटी नहीं पहुँच पा रहे हैं और ऐसी हालात में लोग इस पानी से निकलने से मजबूर हो गए हैं, क्योंकि चारों तरफ ये पानी ही पानी भरा हुआ है, जिसकी स्थिति ये है कि अब यहाँ से लोग जो निकलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन बीच में भी कहीं ना कहीं पानी के फंस जा रहे हैं। तो हालात दूसरे तरीके के हैं और देर रात ये बारिश हुई है जिसकी वजह से ये सारी जो परेशानियां हैं वो पैदा हो गई हैं और अब प्रशासन लगा हुआ है कि किसी तरीके से इनसे निजात दिलाई जाए। लखनऊ से आशीष श्रीवास्तव, aaj tak.